Welcome back to our YouTube channel technical Wasim. तो आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप income certificate के लिए online अप्लाई कैसे करोगे। आप jammu kashmir में income certificate के लिए online अप्लाई कैसे करोगे, तो इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि और भी हेल्पफुल कंटेंट आप तक पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आपको आना होगा अपने मोबाइल, पीसी या कंप्यूटर के ब्राउजर पे। ब्राउजर पे आने के बाद प्रोसेस सारा सेम रहेगा, चाहे आप मोबाइल, पीसी या कंप्यूटर से करें। तो आपको ब्राउजर पे आना होगा। ब्राउजर पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा service plus Jammu. Service plus Jammu search करने के बाद आपके सामने पहली जो वेबसाइट आएगी service plus meta data based application, तो आपको इस वेबसाइट को ओपन कर देना है। इस वेबसाइट को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको साइड पे एक ऑप्शन आ रहा है लॉगिन का, तो आपको यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ऑप्शन आएगा यूजर नेम, मोबाइल, अदर। अगर आपने मेरी पहचान साइट पे पहले से ही रजिस्ट्रेशन की है तो आपको यहाँ पे अपना यूजर नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर देना। अगर आप फर्स्ट टाइम इस साइट पे आ रहे हैं तो आपको यहाँ पे नीचे आ जाना। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है न्यू यूजर, तो आपको यहाँ पे साइन अप फॉर मेरी पहचान इस पे क्लिक करना होगा। साइन अप पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फिल करना होगा अपना मोबाइल नंबर, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम फिल करना है, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना लास्ट नेम, उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है जेंडर। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे आईडी डालनी है। तो आपको यहाँ पे अपना नाम जब आप डाल दोगे तो उसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है सजेस्टेड यूजर आईडी, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ टाइम वेट करना है। आपको यहाँ पे आईडी शो हो जाएगी जो आपको सजेस्ट करेगी साइट की आप ये आईडी रखो, तो आपको उस पे उसके बाद जैसे ये ऑप्शन आ रहा है तो आप इसमें कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना एक पासवर्ड क्रिएट करना है, चाहे आप अपना नेम यानी नाम पासवर्ड रख सकते हो, जो भी आपकी चॉइस रहेगी। यानी इसमें एक अपर केस लेटर और एक लोअर केस लेटर और एक नंबर डिजिट और एक स्पेशल कैरेक्टर रहेगा, जैसे एट द रेट हैश। तो जो भी आप अपना पासवर्ड रखना चाहते हो तो आप रख सकते हो। पासवर्ड आने के बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करना है। पहले आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर फिल करना होगा, उसके बाद आपको यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना होगा। जनरेट ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपको ओटीपी फिल करना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको वेरीफाई आपका ओटीपी हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे लास्ट पे वेरीफाई पे क्लिक कर देना है।
वेरीफाई उसके बाद आपको यहाँ पे अपना यूज़र नेम पासवर्ड डालना होगा, जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया है और यूज़र नेम पासवर्ड और यूज़र नेम डालने के बाद आपको साइन इन पे क्लिक करना है। अगर आपको यूज़र नेम याद नहीं है, उसके बाद आपको यहाँ पे दूसरा ऑप्शन आ रहा है मोबाइल का, तो आपको इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एंटर करना होगा अपना मोबाइल नंबर और यहाँ पे आपको फिल करना होगा अपना पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया था। उसके बाद आपको यहाँ पे दोनों सेलेक्ट कर देना है, पासवर्ड लेस ऑथेंटिकेशन और आई हैव कंसेंट टू मेरी पहचान, दोनों पे टिक करने के बाद आपको साइन इन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी डालने के बाद आपको साइन इन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। सक्सेसफुली लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है, नीचे आना होगा आपको। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है jammu and kashmir UT services, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने आप सक्सेसफुली एक्सेस हो जाओगे सर्विस प्लस जम्मू की ऑफिशियल साइट पे। इस पे सक्सेस होने के लॉगिन होने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा अप्लाई फॉर सर्विसेज। तो इस पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन नीचे आ रहा है व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद साइट थोड़ी स्लो होगी तो आपको थोड़ा वेट करना होगा। उसके बाद यहाँ से आप अपनी आरबीए, ओबीसी यानी एएलसी, आईबी किसी भी सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। तो अगर आपको और किसी के बारे में वीडियो चाहिए तो मुझे comment कर देना, वो वीडियो भी आपको चैनल पे अवेलेबल हो जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे चेक करना है कि एप्लीकेशन फॉर आरबीए, यहाँ पे आपको फर्स्ट पेज, उसके बाद आपको यहाँ पे सेकंड पेज पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ से भी आपको चेक करना है कि आपका जो income certificate के लिए ऑप्शन आ रहा है वो कहाँ पे आ रहा है। उसके बाद आपको थर्ड नंबर पे भी चेक करना है, इस पे भी नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपको यानी यानी बाईस सीरियल नंबर बाईसवें पे आपको ऑप्शन आ रहा है application for issuance of income certificate by tehsildar, जो डिपार्टमेंट नेम है वो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू है। तो आपको यहाँ पे application for issuance income certificate, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन आ रहा है डिस्ट्रिक्ट का, तो आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर देना है। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको अपना जो तहसील है, सब डिस्ट्रिक्ट है, वो सिलेक्ट कर देना है। सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे income certificate रिक्वायर्ड फॉर आपको किसके लिए चाहिए, सेल्फ चाहिए या डिपेंडेंट, तो आपको दो में से कोई एक भी सिलेक्ट करना है, यानी आपको खुद के लिए चाहिए या डिपेंडेंट के लिए चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पे नाम ऑफ एप्लीकेंट फिल करना है। उसके बाद एप्लीकेंट की डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है। उसके बाद रेजिडेंशियल एड्रेस आपको अपना फिल करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फिल कर देनी है अपनी एनुअल income. उसके बाद आपको यहाँ पे एनुअल income इन वर्ड्स में आपको फिल करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे पर्पस ऑफ income certificate, यानी आपको किसके लिए income ज़रूरत है, जैसे कहीं आप scholarship के लिए अप्लाई करना चाहते हो या और कहीं जिस भी पर्पस के लिए आपको income certificate चाहिए तो आप वो यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर के बाद आपको ईमेल आईडी फिल करनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे I agree पे क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने आपका, आपने जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया है उसका पूरा डिटेल्स आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे एडिशनल डिटेल्स शो हो जाएगी, यानी आपने किस तहसीलदार के लिए अप्लाई किया, किस ऑफिस के लिए अप्लाई किया। उसके बाद आपको यहाँ पे आपका रेफरेंस नंबर शो हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अटैच एनेक्सर्स पे क्लिक करना है। अटैच एनेक्सर्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपलोड करना होगा आइडेंटिटी प्रूफ एप्लीकेंट। यहाँ से आपको अगर आपके पास राशन कार्ड इनर और आउटर बोथ साइड है तो आप उस वो भी अप्लाई कर सकते हो आइडेंटिटी प्रूफ के लिए। Voter ID card, PAN card, driving licence, passport, domicile, Aadhaar, जो भी आपके पास इनमें से डॉक्यूमेंट अवेलेबल है वो आप बोथ साइड्स अपलोड कर सकते हो। उसके बाद आप अगर आप यहीं से स्कैन करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे स्कैन पे क्लिक करना है। अगर आपको अपलोड करना होगा तो आपको यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करना है। चूज फाइल पे क्लिक करने के बाद आपका जो डॉक्यूमेंट है वो सक्सेसफुली चूज हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एड्रेस प्रूफ एप्लीकेंट का देना होगा, आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, जो भी आपके पास अवेलेबल होगा तो आप वो अपलोड कर सकते हो। उसके बाद आइडेंटिटी प्रूफ आप डिपेंडेंट का, voter card, bank passbook, Aadhaar card, इनमें से जो भी आपके पास अवेलेबल होगा वो आप अपलोड कर सकते हो। उसके बाद एड्रेस प्रूफ डिपेंडेंट का, उसके बाद आपको यहाँ पे एड्रेस प्रूफ ऑफ डिपेंडेंट का डालना होगा। इनमें से जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट अवेलेबल है वो अपलोड करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा राशन कार्ड, इनर और आउटर बोथ साइड। उसके बाद आपको यहाँ पे salary certificate, any other documentary proof of income कि आपकी income क्या है, आप फार्मर हो या गवर्नमेंट सर्विस, जो भी आपके पास एनी अदर डॉक्यूमेंट्री प्रूफ होगा तो आपको वो यहाँ से सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ख, ख, खसरा गिरदावरी, यानी आपको वो यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। खसरा गिरदावरी सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अदर डॉक्यूमेंट अगर आपके पास कोई अवेलेबल है वो भी सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको सेव एनेक्सर्स पे क्लिक करना होगा। सेव पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके जो सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे मेक पेमेंट पे क्लिक करना होगा। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ट्वेंटी रुपीज़ जो है वो ऑनलाइन पे करने होंगे income certificate के लिए। तो पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगी। उसके बाद आपको आपका एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर जनरेट हो जाएगा। तो आपको दो या चार दिन या पाँच दिन का वेट करना होगा। तो उसके बाद आपकी जो income certificate है वो जनरेट हो जाएगी।
तो यहाँ से अगर आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना चाहते हो तो आपको यहाँ पे व्यू स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करना है। ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन नंबर फिल करना होगा। एप्लीकेशन नंबर फिल करने के बाद आपको यहाँ पे गेट डाटा पे क्लिक करना होगा। तो ये।